Very good morning my beautiful people and fab YouTube family. कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी मस्त होंगे, तंदुरुस्त, और मैं भी यहाँ पे मस्त हूँ। Welcome to my YouTube channel Vibrant Vidya Vlogs. ये है सुबह 16 अप्रैल का क्लिप। जैसे ही मैं सुबह उठी, क्लीन करने के लिए बाहर आई। यहाँ पे ना गाइस एक पेड़ है जिसे बहुत ही ज़्यादा, अ, फूल चढ़ते हैं। आप देख सकते हो बहुत छोटे-छोटे हैं। पेड़ तो अच्छा है, कूल रहता है घर। जैसे ही बाहर का काम ख़त्म हुआ, अंदर आके, अ, यहाँ पे खुद के साथ 5-7 मिनट में बिताती हूँ। पानी पीने के साथ-साथ पानी पीना इ-, मतलब, अ, सिर्फ पानी पीती नहीं हूँ मैं, एक फुल ग्लास ऑफ वाटर लेके अपने दिन के बारे में, अपना दिन सोचते हुए कैसा रहना चाहिए, ब्लेसिंग्स देते हुए, पॉजिटिव थॉट्स देते हुए मैं, अ, पानी पीती हूँ। आप मुझे देख रहे होंगे यहाँ पे, अ, मरमर करते हुए जो मैं ब्लेसिंग्स दे रही हूँ खुद के दिन के बारे में, और, अ, ना कि सिर्फ मेरे दिन, मेरे लाइफ के बारे में, मैं, अ, मेरे डियर वंस के, अ, डे के बारे में और लाइफ के बारे में भी ब्लेसिंग्स दे रही हूँ। 5-7 मिनट लगता है इतना करने में। एंड जितना भी, अ, इमरजेंसी हो, जितना भी काम क्यों ना हो, मुझे ये तो, अ, मैं कभी स्किप नहीं करती। पिछले वन एंड हाफ ईयर से मैं रिलीजियसली प्रैक्टिस करती आ रही हूँ एंड इससे मुझे रिजनोवेशन मिलता है, एक नया जीवन जैसे मिलता है। उसके बाद मैं किचन में आई, नाश्ता बनाना था मुझे। अ, संडे होने की वजह से कुछ स्पेशल बनाने का सोचा। फिर हबी से पूछा तो उन्होंने बताया रवा Uttappam बनाने के लिए, और ये इनका फेवरेट है। उसके लिए मुझे सूजी चाहिए। ये बहुत ही बढ़िया रेसिपी है गाइस, मैंने अपनी, अ, माँ से ये रेसिपी सीखा है। अ, बहुत बार बनाती है माँ, अ, हर एक महीने में एक बार तो करती ही है। जिसके लिए रवा चाहिए। मैंने, अ, 4 ऐसे बाउल से रवा लिया हुआ है और 3-4 बार, अ, धोने के बाद मैं यहाँ पे भिगो के रख रही हूँ। भिगोना बहुत ज़रूरी है हाफ एन आवर के लिए। रिसेंटली मैंने मार्केट से एक प्रोडक्ट लाया था, स्टील के ऊपर जो दाग धब्बे स्टेन्स रहते जल्दी जाते नहीं हैं, वो निकालने के लिए एक प्रोडक्ट लाई थी स्प्रे जैसे, उसका ही ट्रायल चल रहा था यहाँ पे। और आप देख सकते हो अच्छा रिजल्ट आया है इसे। ऊपर से संडे था, सोचा थोड़ा डीप क्लीनिंग करती हूँ। उसके बाद चाय चढ़ाया मैंने खुद के लिए और हबी के लिए, अ, दूध गर्म कर रही हूँ यहाँ पे। जब तक चाय बन के रेडी होगा तब तक, अ, दूसरे काम भी हो जाएंगे बैकग्राउंड में, जैसे, अ, रंगोली वगैरह।
फिर चाय के साथ पाव लिए आज, क्योंकि नाश्ता बनाने में वक्त लगेगा। Uttappam बनाने के लिए यहाँ प्याज चाहिए, थोड़ा लंबे कटे हुए। फिर ग्रीन चिलीज चाहिए, अदरक चाहिए थोड़े चार पाँच टुकड़े जैसे। फिर चाहिए होगा कटा हुआ टमाटर और कुछ धनिया पत्ता। ये सभी चाहिए Uttappam बनाने के लिए। और यहाँ पे मैंने आधा ग्लास जैसे पानी लिया है प्याज धोने के लिए। मुझे प्याज धोना है क्योंकि उससे एक रॉ स्मेल जो आता है वो चला जाएगा। दो बार ऐसे पानी में मैंने क्लीन किया है। उसके बाद जो भिगा के रखा था रवा उसमें डाला, ये जो प्याज क्लीन करके रखा था। फिर मुझे पेस्ट चाहिए एक, वो पेस्ट बनाने के लिए मैं यहाँ ग्राइंडर में कटे हुए मिर्ची और कटे हुए अदरक के टुकड़े और एक स्पून जैसे जीरा और टेस्ट के हिसाब से नमक डाल रही हूँ, क्योंकि एक ग्राइंड करके पेस्ट चाहिए मुझे Uttappam के बैटर के लिए। वही मेन इंग्रेडिएंट है जो स्वाद लाता है। यहाँ पे ना कड़ी पत्ता डालना भूल गई थी <laughs> उसके लिए लिड वापस ओपन करके कड़ी पत्ता डाल के पेस्ट रेडी कर लिया मैंने। यहाँ पे दो टमाटर जैसे काट के रखा था मैंने अप्रोक्सीमेटली, वो डाल रही हूँ। फिर जो हरा धनिया मैंने काट के रखा था वो डाल रही हूँ। इन दोनों से Uttappam का टेक्सचर बहुत अच्छा आता है, देखने के लिए बहुत सुंदर लगता है। फिर दो चम्मच जैसे मैंने ये पेस्ट बनाया था वो डाला। आप कम डाल सकते हो आपके टेस्ट के हिसाब से। हमारे घर में थोड़ा मीडियम तीखा खाते हैं तो उसके हिसाब से मैंने डाला है। ये सभी डाल के थोड़ा बहुत न, नमक दे के डालना है, क्योंकि पहले भी हमने ग्राइंडर में भी ये पेस्ट में भी डाला था। फिर वो डाल के पानी डाल के, पानी जितना चाहिए थोड़ा बहुत एक आधा कप जैसे पानी डाला मैंने। ये सभी डाल के फिर आ, बहुत कम जैसे सोडा डालना है, जो बाद में मैं डालूँगी। सोडा डाल के सब मिक्स करके रखना है, क्योंकि मुझे अभी बनाना है चटनी। उतने में ये रेस्ट कर लेगा अच्छे से। और चटनी के टेम्परिंग के लिए जो चाहिए था वो ऑलरेडी मैं करके रखी थी। फिर यहाँ पे एक नारियल लिया था मैंने <laughs> जो अच्छा नहीं था, फिर दूसरा मंगाया हबी से, उन्होंने ला के दिए।
चलिए फिर चटनी भी बना ही लेते हैं, जिसके लिए चाहिए कटे हुए फ्रेश नारियल का पीसेस और एक स्मॉल बाउल जैसे भुने चने और तीन चार हरी मिर्चें और एक बड़ा सा लहसुन छिला हुआ और तीन चार अदरक के पीसेस, हींग, ये सभी चाहिए। आप देख रहे हो मैं सभी मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर रही हूँ एक के बाद एक। और और एक इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट है यहाँ पे, वो है कोरिएंडर लीव्स यानी धनिया पत्ता। धनिया पत्ता के बिना तो चटनी बनता ही नहीं है हमारे यहाँ साउथ में। और वो डालने के बाद थोड़ा, बहुत थोड़ा हींग डाला है मैंने। जीरा और एक इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट है, आधा स्पून जितना जीरा डाला है मैंने। अब डाल रही हूँ मैं नमक। नमक के बिना तो कोई स्वाद ही नहीं है ना। आधा स्पून जैसे नमक डाला है मैंने। फिर आ, मिक्सर को चलाया एक राउंड, ऐसे कोर्स टेक्सचर मिलेगा हमें। उसमें थोड़ा आधा कप जैसे पानी डाल के और एक बार चलाना है हमें। हर किसी का रिक्वायरमेंट अलग होता है, किसी को थिक चटनी चाहिए, किसी को पतला चाहिए, तो आपके गाढ़ा पतला के हिसाब से आप पानी डालिए और मिक्सर को चलाइए। मुझे जो कंसिस्टेंसी चाहिए था वो मिल गया। फिर मैंने यहाँ पे तवा रखा है Uttappam बनाने के लिए। जैसे ही तवा हीट हुआ, थोड़ा सा ऑयल डाल के मैं यहाँ स्प्रेड कर दे रही हूँ, जिसे ना आ, सेकता नहीं है, जिससे जो Uttappam आता है ना वो अच्छे से आता है। फिर यहाँ बैटर डाल रही हूँ, जो हमने मिक्स करके रखा था वो बैटर डाल के स्प्रेड कर दे रही हूँ। फिर स्प्रेड करके आपको जैसे चाहिए, जितना साइज़ चाहिए, जितना थिकनेस चाहिए, उसके हिसाब से आप डाल के स्प्रेड करो। फिर सर्कुलर मोशन में उसका जो डायमीटर है आप ऑयल डाल दीजिएगा और बीच-बीच में जहाँ भी आपको पोर्स नज़र आएंगे उसमें भी आप डाल दीजिए, जिससे ना Uttappam बहुत ही क्रिस्पी और मज़ेदार बनते हैं। फिर ऑयल डालने के बाद उसके ऊपर एक लिड लगाइए गाइस, क्योंकि आप लिड नहीं लगाएंगे तो ये पूरा हार्ड हो जाएगा। यहाँ पे मैं जो चटनी बना के रखी थी, टेम्परिंग भी बनाया था, टेम्परिंग में मैंने चटनी मिक्स कर रही हूँ और मुझे लगा है ये कुक हो गया है।
आप देखिए कुक हुआ है। दूसरी तरफ मैं फ्लिप कर दे रही हूँ। और मैं डाल रही हूँ ऑयल पूरा राउंड जितना बना है उतना, और ऊपर से भी थोड़ा ऑयल डाल दे रही हूँ जिससे क्रिस्पनेस बढ़ेगा। थोड़ा इसे कट कच्ची या चम्मच से प्रेस कर, करने से थोड़ा क्रिस्प बढ़ेगा। यहाँ पे जो चटनी मैंने बनाया था वो बहुत गाढ़ा था। हर बार मैं ऐसे ही बनाती हूँ, जो गाढ़ा चटनी रहता है वो निकाल के रख देती हूँ नेक्स्ट डे के लिए, या फिर मुझे ज़्यादा चाहिए है तो, नहीं तो वो स्पॉइल हो जाएगा ना गाइज। फिर उसमें थोड़ा पानी मिक्सचर जार में जितना बचा था उसमें आधा कप जैसे पानी डाल के मिक्स करके उसमें डाल दे रही हूँ। फिर यहाँ पे हो गया है पूरा Uttappam, निकाल दे रही हूँ मैं। और दूसरी Uttappam डाल रही हूँ मैं। सेम प्रोसीजर लिडल से आप डाल के स्प्रेड कीजिए, फिर डालिए ऑयल पूरा राउंड जितना आपका Uttappam बना है। फिर लिड से बंद कीजिएगा। और यहाँ जो मैंने अपने लिए अभी के लिए निकाला था नाश्ते में चटनी, उसमें डाल दे रहे हैं थोड़ा बहुत शक्कर। ये हो गया है, लिड मैं निकाल के इसको फ्लिप कर दे रही हूँ। ऑयल डाल रही हूँ ताकि नीचे से भी ये सेक जाए और क्रिस्प। ये लीजिए Uttappam बन के रेडी हो गए हैं।
हो जाए।
और मैं चटनी अंदर रख रही हूँ फ्रिज में, एक्स्ट्रा जो बचा था। ये Uttappam मेरे हाथ से जो बनता है मेरे भाई को बहुत ही ज़्यादा पसंद है guys. He loves Uttappam prepared by me. इसे एक किस्सा याद आता है मुझे, जब वो छोटा था, आ, मेरे हाथ का Uttappam खाने के लिए दोपहर वन थर्टी तक उसने वेट किया था। जिस दिन संडे था मैंने क्लास डाला था, मुझे आज भी याद है। उतना ज़्यादा पसंद है उसको मेरे हाथ का। ये लीजिए आप भी एक बाइट खा लीजिए। फिर जो एक्स्ट्रा बैटर बचा था वो मैंने एक बॉक्स में डाल के अंदर रख रही हूँ फ्रिज में। और आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत आ, मस्त बनता है, स्वादिष्ट बनता है गाइस। और मुझे कमेंट करके बताइए कैसे लगा। ये दोपहर का क्लिप है, उतना ज़्यादा भूख नहीं लगा था अब, क्योंकि हमने लिया था ब्रंच, उसके लिए मैंने सोचा चार्ज बनाए जाए, जिसके लिए मैं कूट के रखी थी थोड़ा सा जीरा और एक दो
काले मिर्चे।
और यहाँ पे मैंने लिया है आधा ग्लास जैसे कर्ड और कुछ एक ट्रे जैसे आइस क्यूब्स। इतना सा बस था मुझे कोल्ड होने के लिए। और जो मैं कूट के रखी थी वो नमक के साथ बहुत थोड़ा हींग, ये सभी मिला के उसमें डाला। यहाँ डालने के बाद थोड़ा ज़्यादा अच्छा वाला फ्लेवर और टेस्ट देने के लिए यहाँ पे एक मिक्सचर डाल रही हूँ मैं, जिसमें पुदीने के पत्ते और बहुत कम धनिया पत्ता डाल के पीस के रखी थी मैं फ्रीज़र में। जो भी चाहिए होगा मैं थोड़ा-थोड़ा ऐसे निकालती हूँ, जिससे बहुत स्वाद आता है। फिर यहाँ पे आइस क्यूब्स डाल रही हूँ मैं। अ, सभी आइस क्यूब्स एक ट्रे में जितने आइस क्यूब्स थे उतना मैं मुझे चाहिए था चिल्ड होने के लिए। डाल के वुडन ब्लेंडर से मैं कर रही हूँ चर्न, और यहाँ पे हबी हेल्प कर रहे करा रहे हैं मेरे। और जितना मुझे पानी चाहिए था उतना पानी डाल दे रही हूँ मैं। और इसका कंसिस्टेंसी हमारे ऊपर डिपेंडेंट रहता है, किसी किसी को बहुत थिक गाढ़ा वाला पसंद है, मुझे थोड़ा पतला वाला पसंद है गाइस। उसके लिए जितना मुझे पानी चाहिए था उतना डाल के मैं एक कंसिस्टेंसी पे ला रही हूँ। और ये हैंड वुडन ब्लेंडर यूज़ करने से ना एक तरफ हेल्थ के लिए अच्छा ही है और दूसरी तरफ अच्छा सा एक्सरसाइज हो जाता है गाइस हाथों का। <laughs> फिर मुझे जितना कंसिस्टेंसी चाहिए था वो कंसिस्टेंसी आ गया तो ग्लास में हम लोग भर के यहाँ पी रहे हैं। इतना मतलब मुझे पसंद है चाज इन दिनों में, ये सीज़न में दिन में एक बार तो ज़रूर पीती हूँ मैं। और पीने के बाद मेरे फेस पे आप वो प्रसन्नता देखिए, आहा लग रहा है, उतना ज़्यादा चिल्ड लग रहा था मुझे। फिर शाम को डिनर नहीं लिए हम, इंस्टेड ऑफ डिनर हबी ने कहा कि हम फल ले लेते हैं, वाटरमेलन उनका फेवरेट है ये। फिर इस बार स्क्वायर में काटी थी मैं, so that we can have directly without any difficulty. तो ये खाने के बाद अ, फिर हमारा डिनर हो गया। इसी के साथ साथ हम लोग आ गए इस वीडियो के एंड में। अगर आपको कुछ भी इसमें अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, ज़रूर शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल। गाइस आपका मोटिवेशन मेरे लिए बहुत मैटर करता है। And thank you so much for watching. Keep watching my videos. Bye bye, take care.